Hello Everyone, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं बेसन का लड्डू बनाने जा रही हूँ। बहुत ही इजी तरीके से मैंने बनाया है और बहुत ही जल्दी बनाया है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। बेसन के लड्डू बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन रखा है गरम होने के लिए। उसमें डालूँगी आधा कप घी। यहाँ पर मैं दो कप बेसन का लड्डू बना रही हूँ, जिसमें आधा कप घी डाला। घी को थोड़ा गर्म होने दें। अब इसमें बेसन डालेंगे, एक कप बेसन। थोड़ा सा इसको मिला लें और ये दूसरे कप बेसन का, बस इसको मिलाते रहें। सुनने में जितना मुश्किल लगता है, बनाने में उतना ही आसान रेसिपी है ये, और खाने में तो इतना स्वादिष्ट है कि बस पूछिए मत। थोड़ा सा पेशेंस रखें और थोड़ा सा मेहनत करना, थोड़ा सा मेहनत करने से बहुत ही अच्छा लड्डू बन के तैयार होता है। और यहाँ पर बस आपको ये करना है कि इसको लगातार चलाते रहना है। मीडियम आंच पे, आंच को लो मीडियम पर करके बेसन को लगातार चलाते रहना है। मैं यहाँ पर बार बार इसीलिए बोल रही हूँ आँच को लो मीडियम पर करने, क्योंकि बेसन है उसको भूनना पड़ता है और वो जितना अच्छा से लो मीडियम पर भुनाएगा लड्डू उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। बस इसका मेन ट्रिक यही है कि बेसन ठीक से भुनना चाहिए, उसके बाद आपका लड्डू बहुत अच्छा बनेगा। तो बस इसको चलाते रहें। यहाँ पाँच मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं घी और बेसन दोनों मिल गया है आराम से। बस इसको इस तरह से चलाते रहें, ऐसे ही मिलाते रहें चारों तरफ से। टोटल बेसन के लड्डू बनने में मैंने दो कप बेसन लिया था। इसको बनने में आधा घंटा का टाइम लगा है। बेसन अगर कम है, एक कप है, तो बीस मिनट में बेसन भुन जाएगा। तो यहाँ मैं इसको लगातार चला रही हूँ, जैसा आप देख रहे हैं बेसन घी रिलीज करना शुरू कर दिया है। इसी तरह से जैसे जैसे बेसन भुनाएगा तो उसकी अच्छी खुशबू आएगी, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इसको भूनते भूनते आपको इसका कलर से, इसकी खुशबू से आइडिया आ जाएगा कि बेसन हमारा भुन चुका है। यहाँ पर देखिए कलर कितना अच्छा आया है बेसन का।
तो यहाँ हमारे बेसन को भुने हुए 25 मिनट हो चुका है। बेसन भुन चुका है। बस यहाँ पर आप इसको निकाल के किसी दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर दीजिए, नहीं तो जो पैन हमारा गर्म होता है ना तो उससे ज़्यादा ओवर कुक हो जाएगा या नीचे से जल जाएगा, इसीलिए उसको निकाल के दूसरे बर्तन में रख लीजिए। तो मैंने यहाँ पर निकाल लिया है। अब इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तुरंत गर्म बेसन में चीनी ना मिला या dry fruits ना मिला, ये गर्म होती है, चीनी पिघल जाएगी, इसीलिए इसको ठंडा होने के लिए एक साइड में रख दें। यहाँ पाँच सात मिनट हो चुका है, ठंडा हो चुका है। तब मैं इसमें थोड़े से कटा हुआ फ्रूट्स डाल दूँगी। मैंने यहाँ पर बादाम, पिस्ता और काजू को इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट के रखा था। बस इसको मिला लें। यहाँ पर आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन इसकी खुशबू इतनी अच्छी आती है कि मैंने वो नहीं डाला, मुझे उसका ज़रूरत नहीं लगा। आपको अगर इलायची बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप इलायची पाउडर डाल सकते हैं यहाँ पर। बस इसको मिला लें। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, एक कप चीनी का डालेंगे। दो कप बेसन था, एक कप चीनी, आधा कप घी। तो यहाँ चीनी का मैंने पाउडर बनाया है। आप बूरा से भी बना सकते हैं, वो आपको मार्केट में मिल जाएगा, लेकिन हम यहाँ पर जब घर में लड्डू बना रहे हैं तो मैंने चीनी से ही बनाया। बस चीनी को, एक कप चीनी को ग्राइंडर में, मिक्सर ग्राइंडर में दो बार चला लें, वो फाइन पाउडर बन जाएगा। और उसको डाल के इस तरह से लड्डू बनाएं। बिल्कुल घर का बना लड्डू होगा। बस इसको ठीक से मिलाना है। यहाँ पर बेसन और चीनी के पाउडर को अच्छी तरह से मिला लें। तब तक मिलाते ना जब तक हाथ में लड्डू जैसा वो बंधने न लगे। बस यहाँ पर देखिए मिक्सचर ठीक से मिल चुका है। थोड़ा मेहनत लगेगा इसको मिलाने में, इस तरह से मिला। बस यहाँ पे मिक्सचर को मैंने ठीक से मिला लिया है। बस चलिए अब लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने हाथ को ठीक से साफ़ कर लिया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा वो जो घी वाला बर्तन था कप, उसी से घी लेकर थोड़ा सा ऐसे हाथ में घी लगा लेंगे, जिससे लड्डू जब बनाएंगे तो हमारे हाथ में चिपके नहीं। इस तरह से हाथ में घी लगा के और लड्डू बनाना शुरू करते हैं। आपको जो साइज़ पसंद है उस साइज़ में लड्डू बनाइए। घर का लड्डू है भाई, बड़ा बनाइए छोटा बनाइए, खाने में सभी अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं नॉर्मल जो लड्डू का साइज़ होता है उस तरह से बनाया है।
इसी तरह से मैं सारा लड्डू बना लूँगी। मेरा बनाया हुआ अगर कुछ आपको समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दो कप बेसन से मैंने टोटल पंद्रह लड्डू बनाए थे। इतना सारा लड्डू बन के तैयार हुआ है। चलिए अब मैं थोड़ा सा इसको डेकोरेट कर लेती हूँ। इस तरह से मैंने पिस्ता को क्रश कर लिया है, इसके ऊपर इस तरह से डाल रही हूँ। वैसे इस लड्डू को किसी चीज़ से सजाने का ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही बहुत स्वादिष्ट बनता है। तो लीजिए BesanKeLaddu बन के तैयार है। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें।